Hi friend, G fitness entertainment YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। आज इस video में हम बात करेंगे यामाहा की न्यू upcoming bike को लेकर, जिसे लोग न्यू R one five V four या R2 बोल रहे हैं। यूट्यूब पर आपने कई video देखे होंगे जिसमें R one five V four को लॉन्च होने का दावा किया जा रहा है और कई video में R2 को लॉन्च होने का दावा किया जा रहा है। मैं इस video को आफ्टर लॉन्चिंग बनाना चाह रहा था, पर कुछ सब्सक्राइबर ने मेरे ओल्ड R one five V three वाले video में कमेंट करके पूछा था कि हमें कौन सी बाइक को लेना चाहिए और अपकमिंग मॉडल का वेट करना चाहिए कि नहीं। तो आज का ये video उन सब्सक्राइबर और व्यूअर के लिए हेल्पफुल होने वाला है जो यामाहा की R one five V three bike को परचेज़ करना चाहते हैं, पर उनको इस बात की चिंता है कि यामाहा न्यू मॉडल को लॉन्च ना करते। तो बने रहिएगा इस video के साथ। video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि जो भी मैं video अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहें। दोस्तों, इस video में जितनी भी इन्फॉर्मेशन अगर दी जा रही है, अगर वह आपको सही लगती है तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपको मेरे द्वारा कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो इन बाइक से रिलेटेड तो आप चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, video स्टार्ट करते हैं।
Subscribe to my channel and click on the bell icon to get notifications about new videos.
Friends, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अपकमिंग यामाहा का प्रोटोटाइप इंडियन रोड्स पर टेस्ट होते हुए। जब इस तरह के प्रोटोटाइप को टेस्ट किया जाता है तो इसका मतलब यह होता है कि कंपनी जल्द ही न्यू मॉडल को लॉन्च करने वाली है। और यामाहा की हिस्ट्री रही है, जब भी इंडिया में प्रोटोटाइप को रोड पर टेस्ट किया है तो विद इन सिक्स मंथ में यामाहा कंपनी ने बाइक को लॉन्च कर दिया है। आपने देखा होगा कि FZX bike को टेस्ट होते हुए, जो कि जुलाई 2021 में इंडियन यामाहा ने लॉन्च कर दिया था। यानी अगर आप आर वन फाइव को परचेज़ करना चाहते हैं तो मेरा सजेशन यही है कि आप तीन से चार महीने का और वेट कर लीजिए, आपको जल्द ही यामाहा की तरफ से new bike same CC segment में देखने को मिल जाएगी। हो सकता है इस बाइक का price R one five V three से दस से पंद्रह हज़ार रुपये ज़्यादा हो, क्योंकि इस बाइक में आपको U S D suspension and smart connectivity जैसे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ यामाहा आर सेवन जैसा फ्रंट लुक भी देखने को मिल जाएगा। यूट्यूब पर कई video में दिखाया गया है कि R2 bike लॉन्च हो गई है, पर यह video आर सेवन का है जो कि यूरोपियन यामाहा ने कुछ समय पहले ही ग्लोबली लॉन्च किया है। और जो बाइक इंडिया में लॉन्च होने वाली है उसकी डिज़ाइन आर सेवन से इंस्पायर होकर की गई है, इसलिए कई फेक video कस्टमर को कंफ्यूज कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, जब तक इंडियन यामाहा ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं दे देती तब तक आप किसी भी फेक video या वेबसाइट पर भरोसा मत कीजिएगा। कुछ ऑटोमोबाइल वेबसाइट ने यामाहा के न्यू R2 मॉडल को रजिस्टर्ड किए जाने वाला डॉक्यूमेंट्स को बताया है, पर इसमें इंडियन यामाहा की तरफ से कोई भी डिटेल फिल नहीं की गई है। Yamaha R2 trademark से जापानीज यामाहा ने इसे रजिस्टर्ड किया है, जो कि ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया जैसी कंट्री में इस बाइक को लॉन्च करने का प्लान बना रहा है। यह बाइक इंडिया में लॉन्च होगी कि नहीं, इसको जानने के लिए आपको अभी और वेट करना पड़ेगा, क्योंकि यामाहा जब भी कोई न्यू बाइक इंडिया में लॉन्च करता है उससे पहले वह इंडोनेशिया या साउथ ईस्ट कंट्री में उस बाइक को लॉन्च करता है। एग्जाम्पल को लेकर समझे तो आर वन फाइव वी थ्री पहले इंडोनेशिया में लॉन्च हुई थी, फिर यूएसडी सस्पेंशन को हटाकर प्राइस को मेंटेन करके इंडिया में लॉन्च कर दिया गया था। अब मैं आपको एक डॉक्यूमेंट और दिखाऊंगा जो आर वन फाइव के न्यू अपग्रेड मॉडल को लॉन्च होने का दावा कर रहा है। इस डॉक्यूमेंट में क्लियरली दिखाया गया है कि ये इंडियन यामाहा की तरफ से फिल किया गया है और बेस मॉडल के साथ साथ वेरिएंट भी आपको लिखा दिख जाएगा। साथ ही साथ पावर और अदर डिटेल भी इसमें मिल जाएगी। यानी इस डॉक्यूमेंट की बेस पर हम ये बोल सकते हैं कि जो प्रोटोटाइप आपको टेस्ट होते हुए दिख रहा था वह आर वन फाइव का अपग्रेड वर्जन R15m होने वाला है। और मुझे भी यही लगता है कि यह bike R one five M branding के साथ यामाहा लॉन्च करेगा। अगर आप देखेंगे पिछले कई यामाहा मॉडल को जैसे एफ जी और रे स्कूटर को, तो रिसेंटली यामाहा ने स्मार्ट कनेक्टिविटी जैसे फीचर्स इन बाइक और स्कूटर में अपडेट किए हैं। सेम यामाहा आर वन फाइव में भी आपको जल्द ब्लूटूथ स्मार्ट कनेक्टिविटी के साथ न्यू लुक में यामाहा आर वन फाइव जो कि R15m वर्जन के साथ मिल जाएगी। यह बाइक इंडिया में दिवाली 2021 के आसपास यामाहा इंडिया में लॉन्च कर देगा। मेरा लास्ट सजेशन यही है कि अगर आप अर्जेंट में यामाहा आर वन फाइव को परचेज़ करना चाहते हैं और आपका बजट टाइट है तो आप आर वन फाइव वी थ्री को परचेज़ कर सकते हैं। बट अगर आप तीन से चार महीने का और वेट और दस हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये और खर्च कर सकते हैं तो आप आर वन फाइव के न्यू मॉडल को लॉन्च होने का वेट कर लीजिए। यह बाइक आपको न्यू अपडेटेड फीचर्स के साथ अवेलेबल हो जाएगी। फ्रेंड्स, मुझे इस वीडियो में जितनी भी इन्फॉर्मेशन कवर करनी थी मैंने कवर कर ली है। इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो में इसलिए कवर नहीं कर रहा हूं क्योंकि इस बाइक से रिलेटेड अभी कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन कंपनी की तरफ से नहीं आई है। जैसे ही ये बाइक इंडिया में लॉन्च हो जाती है मैं उसके ऊपर एक डिटेल में अच्छा वीडियो बना दूंगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन पता चल जाए। अगर इस वीडियो में जितनी भी इन्फॉर्मेशन दी गई है वह आपको सही लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं और बाइक से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद है आपको तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहें। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो इस बाइक से रिलेटेड तो आप चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हेलमेट पहनिए, सेफ्टी के साथ बाइक चलाइए। जय हिंद।